तो hello guys, welcome back to my channel. अभी हम Tiruchchirapalli railway station में हैं, ये Tamilnadu राज्य में है। इधर से हम जाएंगे Srirangam के लिए, भगवान Sri Rangnathswami को दर्शन करने के लिए। इधर से Airport का जो डिस्टेंस है वो पाँच किलोमीटर है। अगर इधर से आप जाते हैं बस में रंगनाथ के लिए तो आपको मिनिमम एक घंटा लग जाएगा और बस आपको लेके मंदिर के सामने उतार देगा। आप अगर कहीं से भी आते हैं Sri Rangnathswami को दर्शन करने के लिए तो फर्स्ट आपको Tiruchchirapalli के रेस्ट-, railway station आना पड़ेगा, जिस-, जिसको आप तिरुचि के नाम में भी जाने जाते हैं। ये मंदिर के बारे में आपको मैं बता दूं, ये मंदिर हज़ार साल पुरानी mummy को सुरक्षित करके रखा गया है। इधर ये मंदिर में सृष्टि के पालनहार भगवान विष्णु को स्वरूप जो है Sri Rangnathswami, उनको पूजा किया जाता है। केवल भारत में नहीं, पूरे विश्व में इधर लोग आते हैं भगवान दर्शन करने के लिए। जितना सुंदर ये मंदिर है उतना खूबसूरत इसका itihas है, history है। ये kaberi Nadi के तट पर है। ये मंदिर का परिसर जो है छः लाख इकतीस हज़ार मीटर है और इसका जो परिधि है चार हज़ार एक सौ सोलह मीटर है। इधर इक्कीस गोपुरम है। जो मेन गोपुरम है वो दो सौ छत्तीस फीट का है, जिसको राज गोपुरम के नाम में जाना जाता है। दो हज़ार सत्रह में Asia Pacific award of merit में उसे नवाजा गया था। ये मंदिर को पृथ्वी का वैकुंठ माना जाता है। स्थानीय लोगों का कहने के अनुसार चोल वंशी raja एक तोता का पीछा कर, कर रहे थे। तोता उड़ता हुआ एक जंगल में जाके पहुंचा और raja दौड़ते दौड़ते उसके पीछे गए। इसके दौरान उन्हें भगवान विष्णु का मूर्ति मिली। इसके बाद raja ने यहाँ पर मंदिर की स्थापना की। इसके अलावा इस मंदिर का उल्लेख जो संगम युग के तमिल साहित्य में और शिल्प अधिकार में भी किया गया है। ये मंदिर को माना जाता है कि इसी मंदिर का जो गर्भगृह का सर्वप्रथम अठारह सौ सत्रह में हम्पी नामक एक नर्तकी ने बनाया था, जिसमें गंगवंश के शासक थिरुमलायारा इसके निर्माण की सहायता में उनका योगदान दिए थे। इसके अलावा जो मंदिर में शिलालिपि मौजूद है उनमें से चोल पांड्य और विजयनगर के राजवंश के जो उल्लेख है, इसलिए माना जाता है कि विभिन्न और काल और समय के अनुसार विभिन्न राजाओं ने उद्धार किया है और उसको विस्तार भी किया है। पुराण के अनुसार Goutam Rishi ने तप करके नासिक से godavari नदी को देवलोक से पृथ्वीलोक पर बुलाया था। godavari नदी के तट पर Goutam Rishi का aashram भी था। Goutam Rishi के बढ़ते यश और कीर्ति को देखते हुए अन्य ऋषिगण ने उनसे जलते थे, जिसके दौरान उनको हत्या के आरोप लगाया गया उसके ऊपर और उनको aashram से निकाल दिया। निकालने के बाद वो ये kaberi Nadi के तट पर आके वो भगवान विष्णु को तप किए थे और भगवान विष्णु का भगवान विष्णु प्रसन्न होकर उनको Sri Rangnathswami के रूप में दर्शन दिए थे। ये भी माना जाता है कि भगवान ram ने यहाँ लंबे समय तक देवताओं को आराधना की थी। त्रेता युग में रावण को पराजित करने के बाद जब वो वापस आए तब ये जगह वो bibhisan को सौंप दिए थे। ये माना जाता है कि यहीं पर भगवान ram ने bibhisan को विष्णु के रूप में दर्शन दिए थे और Srirangam में रहने की इच्छा जाहिर की थी। तब से यहाँ भगवान विष्णु को श्री Rangnathswami के रूप में यहाँ पूजा जाता है। इधर के रहस्यमय कहानी है। वैष्णव संस्कृत के गुरु दार्शनिक रामानुजाचार्य से इस मंदिर का एक गहरा और खास संबंध है। रामानुजाचार्य ने उनका वृद्धावस्था में इधर वो मंदिर में आ गए थे। वो 120 वर्ष आयु तक इधर रहे। कुछ काल के बाद वो अपना जो देह त्याग करने के लिए भगवान श्री रंगनाथ से परमिशन लिए थे। उसके बाद वो अपने शिष्य के सामने अपनी देहावसान का घोषणा कर दे। माना जाता है भगवान जो Rangnathswami है उनका आज्ञा के अनुसार उनके मूल शरीर को मंदिर के दक्षिण पश्चिम के दिशा में एक कोने में रखा गया है। ये मंदिर दुनिया का एकमात्र मंदिर है जहाँ एक वास्तविक मृत शरीर को हिंदू मंदिर में कई सालों से रख के पूजा किया जाता है। मंदिर में जो रामानुजाचार्य का हजार वर्ष पूर्व जो मूल शरीर को संभाल कर रखा गया है। आमतौर पर आपने देखा होगा जो mummy होते हैं वो निद्राभंग की स्थिति में होते हैं, लेकिन इधर जो रखा गया रामानुजाचार्य की mummy को सामने बैठने की स्थिति में, यानी कि जो उपदेश मुद्रा में है, ऐसे ही प्रतीत होती है। इस mummy पर केवल चंदन एवं केसर लगाया जाता है। इसके अलावा कोई रासायनिक पदार्थ का उपयोग नहीं किया जाता है इसको सुरक्षा करने के लिए। साल में एक बार चंदन, केसर और कर्पूर को मिश्रण को लगाया जाता है। इसके कारण ये जो मूर्ति का जो कलर है वो केसरिया रंग में परिवर्तित हो चुकी है। इसके अलावा ये मंदिर में जो भगवान है वो सर्वप्रिय मुद्रा में है, यानी कि शयन के मुद्रा में आपको देखने को मिलेगा। ये मंदिर भगवान विष्णु के सौ आठ मुख्य मंदिरों में से एक है। ये मंदिर एक ऐसा लौता मंदिर है जिसकी प्रशंसा तमिल भक्ति आंदोलन के सभी संतों ने उनके गीतों में आपको मिलेगा। ये मंदिर का और एक कहानी है। एक समय की बात है, तब गर्मी चल रही थी। दक्षिण में जो रामानुजाचार्य अपने शिष्यों के साथ वो भ्रमण कर रहे थे। वो जाते जाते सोचे कि हम भगवान Rangnathswami को दर्शन करेंगे। दर्शन करने के जब जा रहे थे तब ज़्यादा गर्मी के कारण वो उनको एक टूटा दिखाई दिया और उससे उसके पास जाके वो बैठ गए। आम के पेड़ के पास जब वो बैठ गए, उनके पास एक भगवान krishna का लड्डू गोपाल आ, का मूर्ति था और उनको लेके वो सिंहासन पर बैठे और वो नीचे बैठ गए। बैठने के बाद वो छाँव का आनंद लिया। उसके बाद आम के पेड़ से आम तोड़ के खाने लगे। भगवान krishna को आम को प्रसाद रूप में चढ़ाने के बाद जब वो खा रहे थे तब उसी समय कुछ लोग उधर से जा रहे थे। उनसे वो रामानुजाचार्य पूछे, ये किसका पेड़ है, इतना मीठा आम है? तब वो लोगों ने बोला, इधर का जो एक beshyaa है उसका ये पेड़ है। तब ये सुन के भगवान भगवान से माफ़ी मांगने लगे रामानुजाचार्य। सोचे ये क्या गलती हो गया हमसे, हम एक beshyaa का फलाहार किया और उनका पेड़ का छाव भी ग्रहण कर लिया। उसी टाइम में वो beshyaa को मालूम पड़ गई, एक संत ने आके उनके तोटे पर रह रही है। जिसके बाद वो beshyaa ने भागी भागी उधर आके पहुंची एवं साथ में बहुत सारे फल एवं हीरे चांदी सब कुछ एक थाली में लेके आई थी और आके महाराज को दी और बोली, महाराज आप सभी पापिनी का उद्धार करते हैं तो मुझे जैसे पापिनी को आप भी उद्धार करें, ये मेरी सेवा आप स्वीकार करें। तब रामानुज ने बोले, हम तो एक संत है, हमको इसका क्या काम, अगर तुम देना चाहते हो तो इसमें एक मुकुट बना के भगवान श्री रंगनाथ को दे दो। ये बात सुन के beshyaa ने बड़ी खुशी हो गई और जितना सोना चांदी उसके पास था सब कुछ लेके वो लेके मुकुट तैयार करने के लिए पहुंच गई। मुकुट तैयार करने के बाद जब वो अपनी सहेलियों के साथ लेके जा रही थी तब तो रास्ते में उसको मासिक धर्म आ गया और वो मुकुट को वो अपनी सहेली के साथ रामानुजाचार्य के पास भेज दिया। रामानुजाचार्य ने लेके वो मुकुट को पुजारी जी को दे दिए। पुजारी जी जब लेके वो मुकुट भगवान को पहनाने की कोशिश की तो भगवान ने अपना सर ऊंचा कर लिया। तो पुजारी जी ने मैच लगा के फिर से लगाने की कोशिश की, लेकिन फिर से वैसे किया। वो बार बार ऐसा करने के बाद वो विरक्त होके गुस्सा करके वापस आ गए। उसके बाद ने रामानुजाचार्य ने जाके पूछे, आप मुकुट क्यों नहीं पहने? तो भगवान बोले, ये मुकुट जिसने बनाया है हम उसी के हाथ से पहनेंगे। उसके बाद वो जाके वो beshyaa से बोले, पुत्री तुम जाके मुकुट लेके भगवान को पहनाओ। जब वो मुकुट लेके आई तो भगवान ने अपना सर नीचा कर लिया और मुकुट पहन लिया। ये देखिए पुजारी ये बड़े आश्चर्य हो गए और गुस्सा हो गए। बोले, हम सारा दिन रोज रोज आपकी पूजा करते हैं, सेवा करते हैं, लेकिन आप हम हमारे हाथ से ना पहन के कि beshyaa के हाथ से पहने, तो आज से वही beshyaa आपको पूजा करके हम पूजा नहीं करेंगे। ये सुन के भगवान बोले, तुम गुस्सा मत हो, ये पश्चाताप पश्चाताप कर रही है अपनी वेश्यावृत्ति को लेके, ऐसे काम वो क्यों चुनी और ज़िंदगी में वो ऐसा कभी नहीं करेगी, इसलिए हम उसको माफ़ कर दिया। इधर एक सच्ची dardnak darabani भयानक और लोमहर्षणकारी कहानी जुड़ी हुई है। कहते हैं कि mogal के कालों में जब तुगलक वंश का स्थापना किया गया, उसके बाद गाजी मलिक ने उनको बेटे को इधर युद्ध करने के लिए भेजे थे। Aalok khan को जो भेजा था तो वो अपना विशाल फौज लेके इधर दक्षिण की और चल पड़े। और जब Aalok khan ने फौज ने Srirangam में पहुँचे तो वहाँ मंदिर में एक बड़ा मेला चल रहा था, जिसमें Sri Rangnathswami की जो प्रतिमा को मुख्य मंदिर से kaberi Nadi के तट पर स्थित एक मंदिर पर ले जा रहा था, जिसमें करीबन 1200 भक्तों का मतलब उधर शामिल थे। जैसे ही वहाँ इस्लामी फौज का आने का खबर मिली, Rangnathswami का जो प्रतिमा थी उनको बाहर भेज दिया गया। जिसके बाद प्रतिमा ना मिलने के कारण Aalok khan ने सभी भक्तों का हत्या करने का आदेश दे दिया था। इसके तरह, इस तरह वो 1200 भक्तों का सर कलम कर दिया था इधर। इसके पीछे का सच्चाई कितना वो किसी को नहीं मालूम, लेकिन ये जो कहानी है वो आसपास एरिया में खूब फैली हुई है। इसके बाद 1371 में विजयनगर के साम्राज्य का इधर ये मंदिर पर अधिकार हुआ, ये जगह पर अधिकार हुआ। उसके बाद उन्होंने फिर से Sri Rangnathswami के मंदिर का प्रतिमा को पुनः स्थापना किया और इसी मंदिर का निर्माण में अपना योगदान दिए। अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी आपको पसंद आई, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। रखती हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।